नमस्ते बच्चों, मैं क्लास एट्थ के लिए जो आप लोगों का डाउट है वही लेके आया हूँ। तो देख लीजिए उसमें एक्सपोनेंट चैप्टर में जो डाउट है उसको। तो एक्सरसाइज टू ए का क्वेश्चन नंबर थ्री है। एक्सरसाइज आपका टू ए है और क्वेश्चन नंबर थ्री का, क्वेश्चन थ्री का फ़र्स्ट पार्ट है। इसमें five by nine whole to the power minus two, five by nine whole to the power minus two multiply three by five whole to the power minus three अब multiply three by five whole to the power zero. अब इसमें आप ध्यान देंगे, जो एक्सपोनेंट जब हम लोग सॉल्व करते हैं तो इसमें सबसे फ़र्स्ट वर्क होता है जो आपका जो पावर है उसको पॉजिटिव कर लें। तो पॉजिटिव करने के लिए हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, five by nine, sorry nine by five, nine by five whole to the power two multiply five by three whole to the power three, अब मल्टीप्लाई ये वन आ गया, क्योंकि किसी भी नंबर पर ज़ीरो पावर होता है तो वो वैल्यू उसका वन हो जाता है। अब यहाँ पर आप <clears throat> ब्रैकेट ओपन भी कर, ओपन कर लीजिए, तो यहाँ क्या होगा, eighty one by twenty five multiply one hundred twenty five by twenty seven. यहाँ से ट्वेंटी फाइव से आप कैंसिल कर दीजिए फाइव टाइम्स में, और ट्वेंटी सेवन से इसको कैंसिल कर दीजिए थ्री टाइम्स में, तो ये आपका फिफ्टीन आ जाएगा। सेकेंड डाउट है क्वेश्चन नंबर फाइव है, एक्सरसाइज टू ए का question number five. Question number five में one by three whole to the power minus three, one by three whole to the power minus three minus one by two whole to the power minus three और divide by one by four whole to the power minus three. यहाँ आप करेंगे क्या, इसको भी सबको पॉजिटिव ले आइए, तो ये क्या आ जाएगा, three by one whole to the power three minus two by one whole to the power three divide by four by one whole to the power three. इसके बाद आप यहाँ पर ये थ्री बाय वन तो थ्री है, three to the power three तो ये आ गया आपका twenty seven, two to the power three तो ये आ गया आपका एट, डिवाइड ये आ गया sixty four, four to the power three जो है वो सिक्सटी फोर आ गया। तो ये माइनस करेंगे तो नाइनटीन आया, nineteen divide by sixty four. Divide का केस में हम लोग नाइनटीन बाई सिक्सटी फोर लिख के छोड़ देंगे क्योंकि ये दोनों किसी से डिविजिबल, किसी एक नंबर से डिविजिबल नहीं है। तो नाइनटीन बाई सिक्सटी फोर इसका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर टेन है। टेन में आप देखिए four by nine to the power four, x का वैल्यू फाइंड करना है यहाँ पर। Four by nine whole to the power four multiply four by nine whole to the power minus seven equal to four by nine whole to the power two x minus one, two x minus one. यहाँ पर ये दोनों का बेस सेम है, जब बेस सेम रहता है मल्टीप्लाई के केस में पावर को ऐड कर देते हैं। तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं four by nine whole to the power four plus minus seven, ये आ गया, equal to four by nine whole to the power two x minus one. इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो ये आ गया four by nine whole to the power four minus seven minus three आ गया, equal to four by nine whole to the power two x minus one. ये दोनों तरफ बेस सेम आ गया, जब बेस सेम हो जाता है तो पावर इक्वल हो जाता है। इसको कैंसिल नहीं करना है, इसको इस तरीके से minus three equal to two x minus one आप लिख देंगे। तो ये minus three plus one is equal to two x आ गया आपका। ये आ गया <clears throat> minus two equal to two x, और यहाँ पर minus two by two equal to x, therefore x equal to minus one. अब ये सेटिस्फाई हो रहा है या नहीं इसको देखना है। तो ये जो आपका दोनों प्लस करने के बाद माइनस थ्री आ गया है, यहाँ पर x का वैल्यू रख के देखिए दोनों का इक्वल आता है या नहीं। तो यहाँ पर आप रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, four by nine whole to the power क्या है, two x minus one. X का वैल्यू आप रख के देख लीजिए यहाँ पर, तो x का value two multiply minus one और माइनस वन, तो ये आ गया four by nine whole to the power minus two minus one, तो ये आ गया आपका four by nine whole to the power कितना, माइनस थ्री। आप देख लीजिए एल एच एस में भी आपका माइनस थ्री आया। तो इस तरीके से इसको आप सॉल्व कर लेंगे। लास्ट डाउट जो है एक्सरसाइज टू ए का क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। थर्टीन में आपको देखना है किस तरीके से हम क्वेश्चन बनाएंगे। इसको दो तरीके से आप बना सकते हैं, दोनों मेथड हम बता देते हैं, उसमें जो आपको सही लगे उसी से आप सॉल्व करेंगे।
थर्टीन में भी x का वैल्यू ही निकालना है, उसमें दिया हुआ है five to the power two x plus one divide by twenty five divide by twenty five equal to one twenty five. इसको फर्स्ट मेथड आप देखिए किस तरीके से बनाएंगे। आप ये बात बताइए, यहाँ पर five to the power two x plus one by twenty five equal to one twenty five लिख सकते हैं, क्योंकि डिवाइड का केस है, डिनोमिनेटर में आ जाएगा। अब इसको लेके आप उधर चले जाइए, तो ये आ गया आपका five to the power two x plus one equal to one twenty five multiply by twenty five आ गया। यहां पर आप क्या करेंगे, five to the power two x plus one equal to, इसको five to the power three लिखेंगे, इसको five to the power two लिखेंगे। One twenty five, five to the power three, twenty five, five to the power two. अब ये दोनों जुड़ जाएगा, तो यहां पर आ गया five to the power two x plus one equal to five to the power five. Base same है, मल्टीप्लाई का केस, पावर ऐड हो जाएगा। अब यहाँ और यहाँ देखिए दोनों तरफ बेस सेम है, तो बेस सेम है तो पावर इक्वल हो जाएगा। तो पावर इक्वल होने के लिए यहाँ पर two x plus one equal to five, तो ये आ गया two x equal to four, ये वन माइनस हो गया इधर जाके, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया आपका टू, एक्स का वैल्यू टू आ गया। ये फर्स्ट मेथड था। और सेकेंड मेथड में हम लोग देखेंगे इसको किस तरीके से सॉल्व करते हैं। यहां पर हमको five to the power two x plus one divide by five to the power two, twenty five को लिख दिए five to the power two equal to five to the power three आ गया। ये आपका five to the power divide के केस में बेस सेम रहता है, बेस सेम है फाइव एंड फाइव, तो पावर माइनस हो जाता है। तो यहां आ गया two x plus one minus two is equal to five to the power three. एक स्टेप और लिखते हैं इसमें, five to the power two x minus one equal to five to the power three. यहां पर प्लस वन माइनस टू तो माइनस वन हो गया। अब देखिए दोनों तरफ बेस सेम है, बेस सेम आ गया, तो बेस सेम के केस में हम लोग क्या करेंगे, यहां पर पावर इक्वल हो जाएगा तो two x minus one equal to three, तो ये आया two x is equal to three plus one, तो two x equal to four, यहां पर एक्स इक्वल टू टू। आप जिस मेथड से बनाएंगे वो आपका करेक्ट होगा। तो आपका exercise two A, exercise two B complete हो गया है। प्रीवियस क्लास में, मंडे के क्लास में ही वो हो चुका था। तो आपका जो होमवर्क है वो होमवर्क कंप्लीट करना है एक्सरसाइज टू सी। आज ये लास्ट क्लास है, लास्ट क्लास में हम लोग, अ, टू सी देख लेंगे। अब ईद के बाद फिर स्कूल ओपन होने के बाद हम लोग उस पर डिसाइड करेंगे जो किस तरीके से हमारा क्लास चलेगा।